नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, बीस अगस्त से बिहार में जमीन सर्वे की शुरुआत हो चुकी है और आपको मालूम है कि धरातल से कई ऐसी खबरें आ रही हैं जो आपको जान लेना बेहद जरूरी होता है। आपको बता दें कि धरातल पर आज भी बिहार के लोग काफी परेशान हैं। आज भी उनके मन में कई सारे सवाल हैं जो उनको काफी परेशान कर रहे हैं। और इसी बीच आपको बता दें कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने भी एक आवश्यक सूचना निकाली है। अब सवाल उठता है कि आखिर कौन सी आवश्यक सूचना राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने जमीन सर्वे के दौरान निकाली है, जो एक बार फिर से आपको जान लेना काफी आवश्यक है। तो आज हम इसी मुद्दे पर खरी खरी बातचीत करेंगे सीनियर जर्नलिस्ट रवि उपाध्याय जी से। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
जी आपको
जी रवि जी, सबसे पहले तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि जमीन सर्वे शुरू हो चुका है और धरातल से कई तरह की खबरें भी आ रही हैं। धरातल पर आज भी बिहार के लोग काफी परेशान हैं, अब क्या हो गया?
देखिए, पैंतालीस हजार गांव में यह काम इकट्ठे चल रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल,
जो बीस अगस्त से बात जो चली आ रही है, बीस अगस्त से तो पैंतालीस हजार गांव में यह काम, सर्वे का काम जो चल रहा है, तो विशेष सर्वे, तो ये जो विशेष सर्वे चल रहा है उसमें कई सारी समस्याएं लोग लोगों के समक्ष आ रही हैं।
सर्वे का काम चल रहा है। हम्म हम्म अब भी आ रही है। बिल्कुल। हम्म
हालांकि सरकार की ओर से काउंसलिंग सेंटर भी खोला गया है कि अगर यदि किसी चीज में किसी भी व्यक्ति को किसी इस संबंध में, इस सिलसिले में किसी तरह की जानकारी लेनी है हो तो वह काउंसलिंग सेंटर जाए।
हम्म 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 बिल्कुल।
ठीक है, वह अंचल कार्यालय नहीं जाए, लेकिन काउंसलिंग सेंटर चला जाए, वहां पर जहां पर कि अंचल कार्यालय है, जहां पर सी ओ भी बैठते हैं, जहां जमीन से रिलेटेड डी सी एल आर का भी कार्यालय है, तमाम तरह की काम की बात की जा रही है।
हम्म हम्म जी। हम्म हम्म हम्म
लेकिन फिर भी जो
लेकिन इसके बावजूद समस्याएं आ रही हैं, परेशानियां आ रही हैं, दिक्कतें आ रही हैं। क्या कुछ परेशानी आ रही है?
देखिए, अब जैसे अब मैं सबसे पहला सवाल तो यही बनता है कि आम सभा की भी काफी सिस्टम बनाया गया है कि आम सभा होगी, ठीक है, ग्राम सभा भी हो रही है, आम सभा भी होगी, ग्राम सभा आम सभा, तो ये समझ लेना पड़ेगा।
जी बिल्कुल हो रहा है। हम्म हम्म जी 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 बिल्कुल जी।
तो उसमें आम सभा में जैसे अब आपत्ति जो है सो लिया जा रहा है, खुली आपत्ति ली जा रही है, तो उसमें तो आपका आपके विपक्ष वाले वो देखिए, अब दूसरे पक्ष भी तो वहां पर हैं, दूसरे पक्ष जिससे आपत्ति आपकी है वह पक्ष भी वहां पर उसमें मौजूद है, तो वह खामोखा वो एक बड़ा विवाद वहां पर और वही उत्पन्न नहीं होगा, फिर उसके बाद का रिटेलिएशन भी होगा।
हम्म खुली आपत्ति ली जा रही है जी, उससे लोग क्यों परेशान हैं? हम्म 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 उत्पन्न हो सकता है। जी। जी, रिटेलिएशन भी होगा, बिल्कुल बिल्कुल जी।
तो वो होगा, तो जब रिटेलिएशन होगा तो वो बड़ा एक स्वरूप हो जाएगा, वो एक अलग दूसरा मामला पेंच फंसता हुआ दिखाई पड़ेगा।
हम्म हम्म हम्म
तो इसलिए इस लिहाज से वहां पर आम सभा एक समस्या तो उभर करके आ रही है,
आम सभा एक समस्या उभर करके आ रही है। जी।
तो ये इसको देखना पड़ेगा।
हाँ।
हालांकि सरकार की ओर से देखिए, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की ओर से तमाम तरह के प्रयास किए जा रहे हैं, काउंसलिंग सेंटर का यही वजह है।
हम्म बिल्कुल जी जी जी। समाधान पर हम आएंगे, लेकिन पहले हम आपसे समस्या जानना चाहते हैं रवि जी।
हाँ, अब इसी तरह जैसे अब कई ऐसे भूखंड हैं, कई ऐसे प्लॉट हैं जिसका कागज आपके पास है लेकिन कब्जा किसी और का है।
हम्म जी। हम्म बिल्कुल बिल्कुल, दबंगों ने कब्जा कर लिया है लेकिन कागज आपके पास है,
हाँ, कागज आपके पास है, आपकी जमीन,
तो ऐसी स्थिति में जमीन सर्वे कैसे होगा?
यह यह एक बड़ा एक पचड़ा फंसता हुआ दिखाई पड़ रहा है।
हम्म यहाँ पर भी पेंच अटक रहा है, फंस रहा है। जी
दस्तावेज के बावजूद आप जो है सो अपनी जमीन पर नहीं जा पा रहे हैं, अपने जमीन पर न तो बना सकते हैं ना आप जोत और बो सक रहे हैं, ये समस्या है नंबर एक।
जी बिल्कुल बिल्कुल। हम्म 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 ये भी समस्या है। जी।
नंबर दो, इसका दूसरा भी है, दबंगता पूर्वक आपके जमीन को कब्जा कर लिया गया है, तो ये समस्या तो है ही है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल जी। बिल्कुल हाँ।
तो इस समस्या का समाधान कैसे होगा, ये एक बड़ा सवाल हाल
हम्म यानी कि धरातल पर लोग इस सवाल से भी अच्छा खासा परेशान है।
वही तो है। अब माने जो हम लोग बात कर रहे हैं कि जमीन है पर कागज नहीं है, यह अब ये इसका समाधान कैसे होगा?
जी बिल्कुल बिल्कुल। हम्म अच्छा, ये भी एक समस्या है जो उत्पन्न हो रही है।
हाँ, ये सबसे बड़ी समस्या है।
एक समस्या तो वो हो गई कि कागज है लेकिन दबंगों ने आपकी जमीन को कब्जे में कर लिया है, हथिया लिया है, तो क्या होगा? एक समस्या ये भी है कि जमीन तो है लेकिन कागज नहीं है, तो क्या होगा?
कागज ये ये, ये सब जो कुछ समस्याएं जो धरातल पर जो है ग्राउंड रियलिटी यही है,
जी। हम्म हम्म ग्राउंड रियलिटी यही है।
ये समस्याएं निकल करके आ रही हैं।
जी।
जब आप, आप लोगों के बीच जा रहे हैं, लोगों से बात कर रहे हैं, तो यह सब समस्या आ रही है।
हम्म हम्म
यह सबसे बड़ी बड़ी समस्याएं हैं।
आ रही है। जी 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 जी।
तो इसको सॉर्ट आउट करना राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के लिए एक बड़ी चैलेंज, बड़ी चुनौती है।
बड़ा चैलेंज है, बड़ी चुनौती है। एक और समस्या है रवि जी, बड़ी समस्या।
हाँ, ये एक और समस्या है कि अब जो कही जा रही है प्रपत्र दो
जी। प्रपत्र दो, जी।
कैसे भरा जाएगा।
क्या है प्रपत्र दो में?
अच्छा, और प्रपत्र दो कैसे भरा जाएगा और इसकी जानकारी भी जानकारी ग्राम ग्राम सभा में नहीं दी जा रही है।
जी। हाँ हाँ। अच्छा, नहीं दी जा रही है जानकारी, नहीं बताया जा रहा है कि आखिर प्रपत्र दो कैसे भरना है। देखिए रवि जी, आपने समस्याएं तो बता दी, बहुत सारी समस्याएं बता दी कि क्या कुछ है जो बिहार के लोगों को परेशान कर रहा है। अब हम चाहेंगे कि समस्याओं का समाधान भी आप ही बता दीजिए, क्या कुछ होगा, कैसे करना होगा।
देखिए, एक चीज तो समझना पड़ेगा, हम थोड़ा सा बता दें प्रपत्र दो के बारे में जो ग्राम सभा में नहीं दी जा रही, तो हम ऐसे भी इसको समझ लें, खाता, खेसरा और खतिहान, अगर हाँ ठीक है, मतलब देखिए प्रपत्र दो, देखिए यही प्रपत्र दो है, ये प्रपत्र ये प्रपत्र दो है और इस प्रपत्र दो में स्पष्टता के साथ देखिए लिखा हुआ है, रैयत द्वारा स्वामित्व ऑब्लिक धारित भूमि का स्व घोषणा हेतु प्रपत्र।
हम्म हम्म उस पर हम आएंगे, लेकिन पहले हम प्रपत्र दो पर बात कर लें। जी ठीक है, यही है प्रपत्र दो। ठीक है। हम्म हम्म
सिर्फ बिल्कुल बिल्कुल आपको अपने से आपको जैसे ये घोषणा घोषित करना है और उसमें आपको राजस्व ग्राम, पुलिस थाना, यह एकदम कॉमन है, इसमें ज्यादा इसमें इधर उधर करने की आवश्यकता नहीं है।
यानी कि सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म। जी। हम्म ठीक है। हाँ हाँ। तो फिर लोग परेशान क्यों हो रहे हैं?
हाँ, वही समझ में नहीं आ रही है कि लोग परेशान क्यों हो रहे हैं।
जी
थाना नंबर, हल्का नंबर और जिला और अंचल, यह तो कॉमन चीज है।
ठीक है। ठीक है जी।
और अंचल कार्यालय आप जाइए, वहां पर आपको सब कुछ बता देगा, वहां पर काउंसलिंग सेंटर में सब कुछ बता दिया जाएगा।
हम्म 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 हम्म
रैयत का नाम, सहिस्सेदार का नाम एवं अंश, अंश अगर कोई देखिए अब अब इसमें ये रैयत का नाम तो जो जो लैंड ऑनर है उनका नाम होगा।
हम्म ठीक है। हम्म बिल्कुल। हम्म उनका नाम जी।
अच्छा, सह हिस्सेदार, इसमें आपका कोई को हिस्सेदार है क्या, तो यह लिखना पड़ेगा।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल जी।
अच्छा, और अ, हिस्सेदार का नाम, अंश अगर कोई हो, अगर तो अंश उसमें क्या हिस्सेदार कोई है तो है, उसमें तो अंश का और बगैर अंश का तो बात नहीं।
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल जी जी जी।
पिता का नाम, पिता का नाम तो आपको लिखना ही है, ये फर्स्ट पहले वाले कॉलम में।
हम्म हम्म हम्म
अस्थाई पता दूसरे नंबर में, तीसरे नंबर में खाता, चौथे में खेसरा, रकबा, ए, एडी, चौहद्दी, चौहद्दी क्या है, चौहद्दी कैसे लिखा जाता है, यह किसी भी आप कर्मचारी से किसी से पूछ लीजिएगा बता देगा।
ठीक है। हम्म जी। हम्म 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 जी जी जी। हाँ।
किस्म, जमीन की कौन सी किस्म है, खेती वाली, खेती वाली है, बलुआही है, ये ये किस तरह की जमीन है, वो जमीन का नेचर, नेचर बताना पड़ेगा उसमें।
कौन से प्रकार की जमीन है? जी जी। हम्म ठीक है। जी जी जी। हाँ।
और उसके बाद शेष को छोड़कर लगान आपको क्या है, शेष को छोड़ करके आपको लगान का जमाबंदी संख्या लिखनी होगी, जो जमाबंदी संख्या है।
हम्म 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 ठीक है ठीक है जी।
भूमि पर दावा का आधार आपका अगर यदि नहीं है तो दावा का आधार क्या है,
ठीक है। हाँ बिल्कुल, क्यों आप कह रहे हैं कि ये जमीन आपकी है?
हाँ
कुछ तो पेपर्स होगा, कुछ तो आधार होगा।
तो पे, आ, नहीं पे, अब वह भी हम आएंगे कि नहीं पेपर है तो क्या करना है।
जी जी जी। हाँ हाँ।
उत्तराधिकारी, दान, क्रय, बंदोबस्त, अन्य।
हम्म
अब आपको कैसे ये भूमि का जो दावा कर रहे हैं उसमें क्या है, आपने खरीदा है, बंदोबस्त में आया है, उत्तराधिकार है आपका, या अन्य कोई कारण है, तो स्पष्ट है।
ठीक है ठीक है जी। हम्म
और अभियुक्ति अगर कोई हो, अगर यदि कुछ है, उसके बाद नीचे में आपको रैयत का जो आपका मालिक है तो अंगूठे और इसका मोबाइल नंबर के साथ, और उसमें सेल्फ डिक्लेरेशन है, स्थान और तिथि इसमें प्राय, इसमें कहीं कोई झोल झाल नहीं है, कैसे
हम्म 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 कहीं कोई झोल झाल नहीं है, कहीं कोई परेशान होने वाली बात भी नहीं है।
नहीं है इसमें।
जी।
लेकिन अब कैसे लोग कह रहे हैं कि प्रपत्र दो भरने में परेशानी हो रही है, तो ये समझने वाली बात है।
हाँ। परेशानी हो रही, ये समझने वाली बात है।
हाँ,
देखिए, एक समस्या का समाधान तो आपने बता दिया, और भी ऐसी कई समस्याएं हैं जिनका जिक्र आपने किया, उनका समाधान कैसे होगा?
अब देखिए जैसे हम बड़ी आम सभा आम सभा की बात तो हम लोग हम लोग बता दिए कैसे खुली आपत्ति,
आम सभा की ही बात ले ली जाए जी, खुली आपत्ति, खुली आपत्ति से लोगों को परेशानी हो रही, तो अब क्या करें लोग?
बिल्कुल। वो अब देखिए परेशानी है तो आप काउंसलिंग सेंटर में जाएं, वहां बात करें, फिर वो कंसर्न सी ओ, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के कर्मचारी, डी सी एल आर तक आप बात कर सकते हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
अंतोगत्वा अगर नहीं कुछ बात बन रही है तो राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री का नंबर है, ऑफिशियल मोबाइल नंबर है, उस पर आप कॉल करिए कि यहाँ पर कोई परेशानी है।
हम्म।
और सबसे बड़ी बात, यह जितनी भी प्रक्रियाएं हो रही हैं वह सब निःशुल्क है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, किसी को एक अद्धी भी नहीं वहां देना है, किसी को भी
हम्म। हम्म। फ्री ऑफ कॉस्ट है जी, एक पाई भी आपको अपने जेब से नहीं देनी।
नहीं देना है। अगर यदि आपको कोई इस तरह की बात समस्या आ रही है, अड़चन आ रही है, कोई मांग रहा हो तो आप सीधे कॉल उठा करके मंत्री के, आप Dilip Jaiswal जो मंत्री हैं उनको कर सकते हैं।
हाँ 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 जी, ठीक है, उनको बता सकते हैं, उनको समस्या, यानी कि समस्या का समाधान जो है वो then and there वहीं से हो जाएगा। अच्छा, हम आपसे ये भी जानना चाहते हैं, जब आपने जिक्र कर ही दिया है राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री Dilip Jaiswal जी का, तो रवि जी हम जानना चाहते हैं कि इसी बीच यानी कि जमीन सर्वे के दौरान ही उनका बड़ा बयान आया था, घूस लेने वालों को भी सतर्क किया था और साफ साफ विभागीय कार्रवाई की भी बात की थी। किस पर विभागीय कार्रवाई करने जा रहे हैं?
देखिए, अगर यदि इस तरह से कोई किसी के बारे में पता चला कि वह कुछ मांग रहा है ऊपर से या नीचे से, तो वो जानकारी आप उनके कॉल पर दीजिए।
हम्म। हम्म। जी। हाँ हाँ।
उसके बाद उसके साथ मोबाइल नंबर है इनका, मन हाँ पर्सनल है, वो उनका व्यक्तिगत नंबर है, उस पर आप कॉल करिए और वो बात गुप्त रखी जाएगी, आपको किसी अगले को जानकारी भी नहीं होगी।
कैसे देंगे उनको जानकारी? मोबाइल नंबर है, पर्सनल है। हम्म।
और जो मांग रहा होगा वो अधिकारी कर्मचारी
हम्म। यानी कि उसकी भी खैर नहीं होगी, दंडित किया जाएगा, निपटा दिया जाएगा।
वो उसको दंडित किया जाएगा।
बड़ी पहल है, बड़ा कदम है रवि जी।
बिल्कुल। तो ये देखिए, और हम जैसे अब तक बात कर रहे थे कि अब जिसका खाता खेसरा
जी। हाँ बिल्कुल, कई ऐसे किसान हैं रवि जी, कई ऐसे किसान हैं जिनके पास ना तो कोई खाता है, ना तो खेसरा है और ना ही खतियान है। काफी परेशान है वैसे किसान, उनको डर सता रहा है कि कहीं उनकी जमीन उनके हाथ से चली नहीं जाए। तो क्या वाकई में हाथ धोना पड़ेगा जमीन से?
नहीं, वो ऐसे लोगों का हाथ धोने धाने की बात नहीं है, वो जब नहीं, वो उसके लिए भी उपाय है, उसके लिए भी उपाय है।
सब गुम हो गया है, उसके लिए भी उपाय है। अच्छा जी।
आप जो है सो अंचल कार्यालय जाइए, जो सर्किल ऑफिसर है, जो जहाँ सी ओ बैठते हैं वहाँ जाइए, और वहाँ जा करके अपनी बात को रखिए कि भाई मेरे पास ना खाता है, ना खेसरा है, ना खतिहान है, सब गुम हो गया या कहीं कोई ले गया, पानी में बह गया, ये जो भी बात हो, तो अंचल कार्यालय जाइए, जिसमें वहां पर जाकर के आप जमाबंदी पंजी होती है, उसमें सब कुछ आपको होगा, खतिहान भी आपको वहां मिल जाएगा, वहां पर नक्शा भी आपके जमीन का मिल जाएगा, तो वो सब कुछ है।
हम्म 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 खतियान है, सब गुम हो गया। जी। हाँ हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म
खाली सिर्फ आपको थोड़ा सा कष्ट करके अपने अंचल कार्यालय तक जाना होगा।
हम्म। यानी कि आप कह रहे हैं कि किसानों को डरने की जरूरत नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है रवि जी, सब कुछ निकल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, अब सब कुछ निकल जाएगा, नक्शा सहित आपको कागज का सब कुछ मिल जाएगा, खतियान नंबर, मानचित्र उसका है, और जमाबंदी पंजी से जो रजिस्टर होता है, जमाबंदी रजिस्टर, उससे सारा कुछ उसके अंदर आपको मिल जाएगा।
हम्म हम्म जी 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 जी, सारा कुछ उसके अंदर उनको मिल जाएगा। अच्छा, ये भी एक सवाल है जो कि मैंने शुरू में ही कहा था कि देखिए जमीन सर्वे चल रहा है और जमीन सर्वे के दौरान ही राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने बड़ा नोटिस निकाल दिया है। क्या कुछ लिखा गया है इस नोटिस में?
देखिए, नोटिस है कि अति आवश्यक सूचना है, अति आवश्यक।
सूचना, हम्म, वेरी इंपॉर्टेंट।
अब हाँ, ये राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की ओर से निकाला गया है कि, और रिक्वेस्ट किया गया है जिस जो जमीन होल्डर है या जो जमीन मालिक है कि वो साइबर में न जाएं।
जी। हम्म हम्म, अच्छा।
साइबर इन the sense कि साइबर कैफे, जहां से आप कोई रजिस्टर्ड करते हैं और वहां से आप मोबाइल, अपने मोबाइल से करें या अपने बेटा बेटी के मोबाइल से करें, सो that कि जो भी डिपार्टमेंट की ओर से आपको जानकारी दी जाएगी वह आप तक सुनिश्चित हो सके कि पहुंच गई।
अच्छा जी जी, हाँ, हम्म हम्म,
और नहीं तो फिर आप साइबर में तो एक बार ऑनलाइन अपना,
अच्छा, या फिर उनका मोबाइल नंबर दें जिनके आप संपर्क में हैं।
हाँ बिल्कुल, तो आप साइबर में तो एक बार गए सिर्फ ऑनलाइन आवेदन करने, उसके बाद तो फिर आप जाते नहीं हैं।
जी। हाँ। हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल जी।
तो ऐसे में कई लोग करते हैं, तो वो इसलिए कहा गया है कि आप अपने साइट से, अपने उससे मोबाइल से करें, सो that कि वह नंबर आप तक पहुंच जाए, सरकार की जो भी माने इसके बाद का फर्दर जो भी डेवलपमेंट होगा या जो भी जानकारी है, इसलिए भी कहा, इसीलिए यह अति आवश्यक सूचना जो है सो आ, आपको भेजा गया है।
हम्म, बिल्कुल जी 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 जी, हम्म, जी जी, हम्म हम्म,
ऑनलाइन सेवाओं से संबंधित अपेक्षित सूचनाएं उपलब्ध कराई जा सकेंगी, वही हम जो बात कर रहे हैं वही तो है इसमें।
जी, हम्म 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 हम्म, यानी कि ये बड़ी सूचना है जो आपको भी समझ लेना और जान लेना बेहद जरूरी हो जाता है। चलिए एक आखिरी सवाल है रवि जी, आपको क्या लगता है कई तरह की पहल भी की जा रही है, कई तरह के कदम भी उठाए जा रहे हैं, क्या लगता है अब जमीनों का विवाद सुलझ जाएगा?
देखिए, निश्चित रूप से जमीन का जब डिजिटल हो जाएगा, जब सब कुछ जमीन आप जो अभी जैसे हम लोग जिन जो चर्चा कर रहे हैं या ग्राउंड जीरो पर जो परेशानी जो आई उसी परेशानी पर हम लोगों ने चर्चा किया कि क्या होगा, प्लॉट में वहाँ पर नहीं, प्लॉट पर नहीं जाएंगे क्या होगा।
हम्म हम्म, बिल्कुल जी जी जी,
तो ये देखिए, सबसे बड़ी बात है कि सरकार एक क्लिक में आपकी सारी योजनाओं को आपके तक पहुंचाना चाह रही है और इसमें पेपरलेस की बात भी है, तो हर तरह से सुविधा।
हम्म हम्म
अब जैसे हम लोग जैसे कह रहे हैं कि आपके पास में खाता खेसरा खतियान नहीं है तो आप अंचल कार्यालय जाइए, जमा पंजी पंजी निकलेगी, तो वो पंजी अब किस दशा में होगी आज से पचास साल पहले, चालीस साल पहले, अब वो डिजिटल हो जाने से वह एक चिप में होगा और उसमें सारा कुछ आप नहीं रहे, आपके दस पुश्त आगे दस पुश्त पीछे तक, चालीस पुश्त पीछे तक वह चिप्स सुरक्षित रहता है।
हम्म हम्म हम्म, बिल्कुल बिल्कुल जी, हम्म हम्म। विवाद सुलझेगा कि नहीं?
हाँ, विवाद भी सुलझ जाएगा।
आसानी तो हो जाएगी लेकिन विवाद सुलझेगा कि नहीं सुलझेगा?
देखिए, वही आम सभा में जो आपत्ति वाली बात है, यह एक गंभीर विषय है।
हम्म। गंभीर विषय है जिसको विभाग को समझना पड़ेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल, विभाग को समझना पड़ेगा क्योंकि हाँ, समाधान भी देना पड़ेगा, नहीं तो आम सभा में ही देखिए कि दूसरा पक्ष और पक्ष विपक्ष में झंझट झमेला हो जाएगा वहाँ।
जी जी। और समाधान भी देना होगा। हम्म। झंझट झमेला हो जाएगा।
ये इस चीज को सॉर्ट आउट करना पड़ेगा। इस तरह की अगर यदि कोई है तो वो पहले से अपने विभाग को जहां लगता है कि वो सी ओ से बात कर लें, वह कर्मचारी से बात कर लें, उसके बाद ही एहतियात के तौर पर कौन सा कदम उठाया जाए वह सरकार अपने स्तर से इसको सुनिश्चित करेगी।
हम्म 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 हम्म। बिल्कुल जी। चलिए, तो सुना आपने क्या कुछ बताया है रवि उपाध्याय जी ने। देखिए, तफसील से हम लोगों ने आपको बताया है कि आखिर धरातल पर आज भी ऐसी कौन सी समस्याएं हैं जो बिहार वालों को जमीन सर्वे के दौरान काफी परेशान कर रही हैं। तो फिर ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा live cities. बहुत शुक्रिया।